नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का Bright Publication के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है रवि सुमन और हम हम लोग अभी Class 10th के अर्थशास्त्र का छठा अध्याय जिसका नाम है वैश्वीकरण, इस अध्याय से जितने भी Objective सवाल हैं उन सबों का हल देखने वाले हैं और उन सबों को अच्छे से समझने वाले हैं। आप लोगों ने चैनल को Subscribe कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में हम लोग इसी चैनल पर लाइव क्लास शुरू करने वाले हैं और यहाँ पर आपकी सारी समस्याओं का निदान किया जाना है बिल्कुल ही मुफ्त में। तो आप लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। अब हम लोग इस अध्याय से जितने भी सवाल है उसको देखते हैं। सबसे पहले समझिए वैश्वीकरण का मतलब क्या होता है। अंग्रेजी में इसको कहते हैं ग्लोबलाइजेशन। क्या कहते हैं? ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या है समझना। वैश्वीकरण जब विश्व के एक से ज़्यादा देश यानी दो या दो से अधिक देश जब आपस में व्यापार के लिए जुड़ते हैं, व्यापार या किसी तरह की परंपरा के आदान प्रदान के लिए जुड़ते हैं, तब उसको कहा जाता है वैश्वीकरण। यहाँ हम लोग अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं तो व्यापार पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो जब दो या दो से अधिक देश व्यापार के लिए आपस में जुड़ते हैं तो उसी को कहा जाता है वैश्वीकरण। माने जब दुनिया एक साथ जुड़ती है तो वैश्वीकरण हो रहा है। क्या हो रहा है? वैश्वीकरण हो रहा है। अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं तो दुनिया जब व्यापार के लिए जुड़ती है तो क्या होता है? वैश्वीकरण होता है। माने दो, दो या दो से अधिक देश जब आपस में जुड़कर व्यापार करते हैं, एक देश दूसरे देश में जाके अपना पैसा लगाता है और वहाँ से सामान खरीदता है और दूसरा तीसरे में जाता है, तो उसी को कहा जाता है वैश्वीकरण। ठीक है, तो वैश्वीकरण का मतलब आप समझ गए होंगे। पहला सवाल है, नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है? नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है? उदारीकरण को, वैश्वीकरण को या निजीकरण को या इन सभी को? ध्यान समझना। उदारीकरण का मतलब क्या है आप समझना। वैश्वीकरण का मतलब मैंने क्या बताया कि दो या दो से अधिक देश जब आपस में व्यापार के लिए जुड़ते हैं तो उसको कहा जाता है वैश्वीकरण। अब एक देश जब दूसरे देश में व्यापार के लिए जाएगा तो कुछ सरकारी प्रक्रिया होंगी ना, कुछ कागजी प्रक्रिया होंगी जिसको फॉलो करना होगा। अब कुछ देश क्या होता है कि वहाँ कोई दूसरा देश जाता है व्यापार करने तो उसको बहुत ज़्यादा प्रक्रिया से होकर गुजरना पड़ेगा, जिसको लाल फीताशाही कहते हैं। क्या कहते हैं? लाल फीताशाही, यानी कि सरकारी कामकाज, सरकारी प्रक्रिया, है ना। अब कोई कंपनी ऐसे देश में क्यों जाना चाहेगी जहां बहुत सारा प्रक्रिया है, है ना। कंपनी कहाँ जाना चाहेगी? जहां पे कम प्रक्रिया से होकर गुजरना पड़े, जहां सरकारी रोक टोक कम हो, है ना। तो उदारीकरण का मतलब है जब कोई देश हमारे यहाँ व्यापार के लिए आता है तो उसके मार्ग से लाल फीताशाही को कम करे, माने सरकारी रोक टोक को कम करे, तो इसी को कहा जाता है उदारीकरण। वैश्वीकरण का मतलब मैं आपको बता बता चुका हूँ, और निजीकरण का मतलब भी आप जानते हैं, पहले अध्याय में आप पढ़े होंगे, जब हम लोग सरकारी संसाधनों पर निजी व्यक्तियों का अधिकार दे देते हैं तो इसी को कहा जाता है निजीकरण।
नई आर्थिक नीति जब बनी है तो उसमें वैश्वीकरण को शामिल किया गया है। वैश्वीकरण माने दूसरी कंपनियों को, दूसरे देश की कंपनियों को अपने देश में आकर व्यापार करने के लिए निमंत्रण दिया गया है। तो इसका सही आंसर है सी। वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग हैं? वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग हैं? वैश्वीकरण के मुख्य पाँच अंग हैं। कौन कौन से अंग है देखना। पहला है प्रौद्योगिकी, है ना, प्रौद्योगिकी माने कि टेक्नोलॉजी, तकनीक, है ना। और दूसरा है परिवहन, तीसरा है संचार एवं सूचना, है ना, ये दोनों तीसरा में ही है, है ना। प्रौद्योगिकी है यानी कि टेक्नोलॉजी, परिवहन माने एक जगह से दूसरे जगह सामान को ले जाने और ले आने की सुविधा, संचार और सूचना माने कि एक जगह से दूसरे जगह बातों को, जानकारियों को जितनी जल्दी हो सके पहुंचाया जा सके, है ना। उसके बाद आता है विदेशी निवेश, क्या आता है? विदेशी निवेश, है ना। और फिर आता है उदारीकरण, क्या आता है? उदारीकरण, है ना। तो चलिए, ये पांच जो है वैश्वीकरण के मुख्य अंग होते हैं। क्या क्या? प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी, परिवहन यानी कि एक जगह से दूसरे जगह सामान ले जाने और ले आने की सुविधा, संचार और सूचना माने कि एक जगह से दूसरे जगह जितनी जल्दी जानकारी पहुंचाई जा सके, विदेशी निवेश माने विदेश से लोग आए और हमारे यहाँ इन्वेस्ट करें, और उदारीकरण लाल फीताशाही को कम किया जाए। लाल फीताशाही जितना ही कम होगा वैश्वीकरण उतना ही तेजी से होगा, दुनिया उतना ही तेजी से जुड़ेगी। अब ज़्यादा सरकारी प्रक्रिया होगा तो कंपनी नहीं जाना चाहेगी, झोल में नहीं फंसना चाहेगी। तो इसका सही आंसर है सी। वैश्वीकरण के मुख्य पांच अंग होते हैं। इनमें से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? बहुराष्ट्रीय कंपनी का क्या अर्थ है? बहु माने बहुत, है ना। तो ऐसी कंपनी जो एक से ज़्यादा देशों में काम करती है, यानी कि बहुत सारे देशों में जो कंपनी काम करती है उसी, उसी को कहा जाता है बहुराष्ट्रीय कंपनी, ठीक है। तो ये फोर्ड मोटर्स लिखा हुआ है, फोर्ड मोटर्स जो कि कार बनाती है, तो ये भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है ये। और सैमसंग भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है, हम लोग जानते हैं दूसरे देश की कंपनी है, लेकिन इसका मोबाइल हमारे लोग, हम लोग के देश में बड़ा बिकता है। सैमसंग का मोबाइल आप लोग भी रखे होंगे, है ना, हम भी रखे हैं, तो वो भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है। तो दोनों कार बनाने वाली कंपनी भी और मोबाइल बनाने वाली कंपनी भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है, बहुत सारे देशों में काम करती है। और भी कंपनी क्या क्या है ऑप्शन में देखते हैं। कोका कोला, कोका कोला भी हमारे यहाँ की कंपनी नहीं है, तो ये भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है, दूसरे देश की कंपनी है। तो इनमें से सभी, ये हमारा सही आंसर होगा, है ना। कोका कोला, फोर्ड मोटर्स और सैमसंग, तीनों जो है सो कि बहुराष्ट्रीय कंपनी है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, वैश्वीकरण का अर्थ है, इस चारों में से वैश्वीकरण का सही अर्थ क्या है? विदेशी पूंजी एवं विनियोग पर रोक, ये वैश्वीकरण नहीं है, रोक लगाना वैश्वीकरण थोड़े है। विदेशी पूंजी को स्वीकार करना और उसका विनियोग माने इन्वेस्टमेंट करना, विनियोग को इंग्लिश में कहते हैं इन्वेस्टमेंट, पूंजी लगाना, है ना, यही क्या कहलाता है? वैश्वीकरण कहलाता है, है ना। लेकिन इस पर रोक लगाना वैश्वीकरण नहीं कहलाएगा, है ना, तो ये सही अर्थ नहीं है।
व्यापार पूंजी तकनीक हस्तांतरण सूचना प्रवाह द्वारा, है ना। अब ये इतना हिंदी लिखा हुआ है, इससे मत घबराओ, है ना। ये लिखने का मतलब है कि व्यापार के सहारे, है ना, व्यापार के सहारे मूल्यों का हस्तांतरण करना, है ना, मुद्राओं का हस्तांतरण करना। जैसे कि आपके यहाँ मुद्रा क्या है, रुपया है, लेकिन विदेश से जो कंपनियां आ रही हैं उनके यहाँ रुपया क्या, उनके यहाँ मुद्रा क्या है, डॉलर है, है ना, कहीं पे टका है, है ना, तो अलग-अलग मुद्राएं होती है, तो उसका हस्तांतरण होना। और सूचना प्रवाह भी आवश्यक है। सूचना, मान लीजिए कि हमारे यहाँ किसी उद्योग के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया जगह है, है ना, यहाँ पे आके उद्योग लगाया जा सकता है, इसकी जानकारी जब विदेश में पहुँचेगी तब ना वहाँ से लोग आएंगे, तो सूचना भी जरूरी है। तो इन सभी के द्वारा देश की अर्थव्यवस्था जब विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जुड़ती है तो उसी को क्या कहा जाता है, वैश्वीकरण कहा जाता है, है ना। यही ना मैंने बताया था वैश्वीकरण की परिभाषा, जब दो या दो से अधिक देश जुड़ते हैं तो वैश्वीकरण होता है। माने एक देश की अर्थव्यवस्था जब अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था से जुड़ जाती है, है ना, तो उसी को क्या कहा जाता है, वैश्वीकरण कहा जाता है। तो यही जो है सो कि हमारा सही आंसर है बी। वैश्वीकरण का मतलब है जब एक देश की अर्थव्यवस्था विश्व की अर्थ अर्थव्यवस्था से जुड़ जाए। सरकारीकरण की प्रक्रिया को बढ़ाना, यह भी सही अर्थ नहीं है, तो सही आंसर है हमारा बी। अगला सवाल है, पार्ले समूह के थम्सअप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया है? चलिए, पार्ले जी बिस्कुट आप लोग खाते होंगे, है ना, बहुत हम लोग बचपन में खूब खाते थे, है ना, तीन रुपया में जब बिकता था तब, है ना। तो पार्ले समूह का ही आता था थम्सअप। थम्सअप जो आप लोग पीते हैं ना, तो ये जो है सो कि पहले पार्ले समूह का ही था, लेकिन बाद में इसको खरीद लिया, इस ब्रांड को खरीद लिया किसने, कोका कोला ने, है ना। तो इसका सही आंसर है ए, पार्ले समूह के थम्सअप ब्रांड को कोका कोला ने खरीद लिया, जो कि एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है। अगला सवाल है, वैश्वीकरण को प्रोत्साहित करने वाले कारकों में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, है ना। ये चार ऑप्शन है आपके सामने जो कि वैश्वीकरण को प्रोत्साहित करता है। इसका मतलब क्या है, जो वैश्वीकरण को और ज़्यादा बढ़ाता है, माने दुनिया के सभी देशों को एक साथ जोड़ता है, व्यापार करने के लिए एक साथ एक, एक मंच पर लाता है। तो कौन कौन है, पढ़िए सबको। परिवहन एवं प्रौद्योगिकी का विकास, तो मैंने आपको बताया था ना पांच अंक, तो उसमें ये दोनों भी शामिल था। तो वैश्वीकरण के प्रोत्साहन में परिवहन का भी योगदान है, प्रौद्योगिकी माने टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर नॉलेज, उसकी भी, उसका भी योगदान है। विपणन प्रणाली में सुधार, इसकी भी आवश्यकता है ग्लोबलाइजेशन के लिए। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी ये भी जरूरी है, जानकारी होना चाहिए। और बैंकिंग सेवाओं का विकास, ये भी आवश्यक है ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए। तो चारों जो है हमारा सही आंसर है। अब हमें कोई एक ही चुनना है, तो कोई एक ही क्यों चुनना है, क्योंकि सवाल में लिखा हुआ है कि कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। सर्वाधिक माने कि कौन सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो चारों को पढ़िए और जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण लग, लग, लगता है उसको आंसर में लिख दीजिए। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास, ये सबसे ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर जानकारी नहीं पहुंचेगी, जानकारी पहुंचाने का माध्यम नहीं होगा, तो फिर विदेश में बैठे पूंजीपतियों को, वहाँ पे बैठे बिजनेसमैन को कैसे पता चलेगा कि कहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट करना है हमको, किस देश में जाना है। तो इसलिए सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास ये सबसे ज़्यादा जरूरी है इस चारों में। हमारा सही आंसर होगा सी, बाकी तो उसके बाद ही आते हैं। अगला सवाल है, विपणन प्रणाली का मतलब <clears throat> मार्केटिंग, इसको अंग्रेजी में कहते हैं मार्केटिंग, है ना। तो बेचने का जो प्रक्रिया है उस पर प्राइस लिखना, उसको कहाँ कहाँ ले जाके बेचना है, उसके लिए ऐड बनवाना है, किस किस क्षेत्र में किस किस एजेंट को बहाल करना है, तो वो सब मार्केटिंग कहलाता है। तो ये सब तो बाद में आता है। सबसे पहला ज़रूरत क्या है कि भाई लोगों को जानकारी पहुँचे, विदेश में जानकारी जाए, वहाँ से लोग आएँ, इन्वेस्टमेंट करें, तब ना जाके ये सारा चीज़ होगा। तो सही आंसर है सी। अगला सवाल है, वैश्वीकरण के फलस्वरूप, वैश्वीकरण के फलस्वरूप दो देशों के उत्पादकों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ती है कि घटती है, बताइए। तो देखिए, पहले इस बात को समझिए कि मान लीजिए कि आपके देश में कोई विदेश की कंपनी आती है, है ना, और क्या करती है कि बिस्किट बनाना शुरू करती है। मान लीजिए कि बिस्किट बना रही है कोई विदेशी कंपनी आपके देश में आकर के, तो आपके देश में पहले से बिस्किट बनाने वाली बहुत सारी कंपनियां हैं ना, है कि नहीं। अब विदेशी कंपनी क्या चाहेगी कि उनका बिस्किट ज़्यादा से ज़्यादा बिके, और देश के अंदर जो कंपनियां पहले से काम कर रही हैं वो चाहेंगी कि उनका बिस्किट ज़्यादा से ज़्यादा बिके। तो दोनों में क्या हो जाएगा, कंपटीशन हो जाएगा, कंपटीशन बढ़ जाएगा, कंपटीशन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वैश्वीकरण के फलस्वरूप दो देशों में हमेशा प्रतिस्पर्धा बढ़ जाता है। प्रतिस्पर्धा को अंग्रेजी में कहते हैं कंपटीशन, है ना। तो वैश्वीकरण जब होता है तो दो देशों में प्रतिस्पर्धा बढ़ जाती है। अगला सवाल है, वैश्वीकरण के परिणाम स्वरूप किसके जीवन स्तर में सुधार होता है? सभी लोगों के जीवन में, संपन्न लोगों के जीवन में, या फिर अकुशल, अकुशल श्रमिक। अकुशल का मतलब है जिनको ट्रेनिंग नहीं मिला है, माने जो कुशल नहीं है, जो अच्छे तरह से काम करना नहीं जानते, तो इनको तो कोई फायदा मिलेगा नहीं, और सभी लोगों को भी फायदा नहीं मिलता है वैश्वीकरण से, है ना। वैश्वीकरण का अर्थ ही मैंने आपको बताया था, जब दो देश आपस में मिलकर व्यापार करते हैं, यानी कि ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां होती है, बड़ी कंपनियां, है ना। तो बड़ी कंपनियों में कौन इन्वेस्ट कर सकता है? बड़ी कंपनियों में जिसका पहुंच है वही ना जा सकता है जी, है ना। बड़ी कंपनियों से मुनाफा उसी को ना होगा जो उसमें इन्वेस्ट करेगा, जो उसमें काम करेगा। तो उसमें इन्वेस्ट कौन करेगा, उसमें काम कौन करेगा? जो संपन्न वर्ग के लोग होंगे। बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो हैं वो किसी मजदूर को, किसी अशिक्षित व्यक्ति को तो नौकरी देगा नहीं, नहीं देगा ना। जो पढ़ा लिखा लोग है, जो अच्छे परिवार से अच्छा आता है, जिसको अच्छा शिक्षा मिला हुआ है, तो उसी को वो रोजगार भी देगा। तो इससे सबसे ज़्यादा फायदा किसको होता है? संपन्न वर्ग के लोगों को होता है।
अगला सवाल है, वैश्वीकरण का उद्देश्य क्या है? वस्तुओं का मुक्त प्रवाह, प्रौद्योगिकी माने टेक्नोलॉजी का मुक्त प्रवाह या पूंजी का मुक्त प्रवाह? सही जवाब है इसका डी, है ना। सही जवाब क्या है? डी। वैश्वीकरण से इन सारी चीज़ों में का मुक्त प्रवाह होता है, माने इन सभी चीज़ों में बढ़ोतरी होती है, विकास होता है, वस्तुओं का निर्माण में भी, पूंजी में भी और प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी में भी। मान लीजिए अमेरिका की कोई कंपनी हमारे यहाँ आती है तो टेक्नोलॉजी लेकर आती है ना जी, है ना, सॉफ्टवेयर बनता है नया नया, तो वो उसका भी विकास होता है। अगला सवाल है, बहुराष्ट्रीय निगमों द्वारा, निगम कहते हैं अंग्रेजी में कंपनी को, है ना, तो बहुराष्ट्रीय निगमों द्वारा दूसरे देशों में निवेश का सबसे सामान्य तरीका कौन सा है, बताइए। देखिए, कोई भी विदेशी कंपनी जब किसी दूसरे देश में जाती है तो उसका प्रयास क्या होता है, उसको कुछ जगह की आवश्यकता पड़ेगी, है ना, भवन बनाना होगा, लोगों की आवश्यकता पड़ेगी, है ना, तो इसमें बड़ा झंझट है। तो इसलिए जब भी कोई बहुराष्ट्रीय कंपनी किसी दूसरे देश में काम करने जाती है तो उसका पहला प्रयास होता है कि वो क्या करे, वो किसी छोटी कंपनी को खरीद ले, ताकि जगह मिल जाए, लोग मिल जाए, भवन मिल जाए, उसका काम जो है कि कम हो जाए, ठीक है। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो है वो जब दूसरे देश में निवेश करती हैं तो सबसे सामान्य तरीका क्या होता है, वहाँ का जो लोकल कंपनी है उसको खरीद लेती है, उसको खरीद लेती है, ठीक है। तो सही आंसर है हमारा बी, स्थानीय कंपनियों को खरीद लेना। अगला सवाल है, वैश्वीकरण से बिहार के किस उद्योग को सर्वाधिक प्रोत्साहन मिला है? वैश्वीकरण जब जो जब दो देश या दो से अधिक देश आपस में जुड़ते हैं तो बिहार में वैश्वीकरण से उद्योगों को बहुत कम ही लाभ हुआ है। अगर उद्योगों को लाभ हुआ रहता तो हमारे पास क्या होता, हमारा जो औद्योगिक विकास है वो हो चुका होता और हमारे यहाँ बहुत सारी फैक्ट्रियाँ होती, पर ऐसा नहीं है। लेकिन वैश्वीकरण से थोड़ा बहुत मुनाफा हुआ है बिहार को, तो बिहार के पर्यटन क्षेत्र को, है ना, विदेशी लोग आते हैं, घूमते उमते हैं घूमते हैं अपना, है ना, और ये भी बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, लेकिन इन सब में अगर चुनना हो तो पर्यटन को ही चुनेंगे। अगला सवाल है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? विश्व व्यापार संगठन W T O, world trade organisation, इसका काम है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो व्यापार हो रहा है, माने दो देश या दो से अधिक देशों के बीच में जो व्यापार हो रहा है, जो बिजनेस हो रहा है, उसको देखना और उसकी देखरेख करना, है ना। तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में, 1995 में। W T O, world trade organisation, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में। सही आंसर है सी। अगला सवाल है, भारत सरकार द्वारा आर्थिक सुधार संबंधी नवीन आर्थिक नीति कब लागू की गई, है ना? माने आर, नवीन आर्थिक नीति कब लागू की गई, ये सवाल होना चाहिए, है ना? नवीन आर्थिक नीति कब अपनाई गई, एक ही बात है। तो नवीन आर्थिक नीति जो है वो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी, है ना, जिसमें ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण को एक महत्वपूर्ण अंग माना गया था। तो सही आंसर है इसका सी, नवीन आर्थिक नीति जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी। हमारे देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र बन गया है? बताइए, सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र कौन सा शहर हमारे देश का बन गया है? ये इससे सवाल, ये सवाल इससे पहले भी आ चुका है। सही आंसर है इसका बेंगलुरु। बेंगलोर जो है वो सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र बन गया है। वहाँ पे सबसे ज़्यादा सॉफ्टवेयर कंपनियाँ जो है वो आई हुई हैं। अगला सवाल है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? उन्नीस सौ पंचानवे में इसका स्थापना हुआ था। अंग्रेजी में कहता है डब्ल्यू टी ओ, थोड़ी देर पहले बताए थे। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कब बना था? उन्नीस सौ पंचानवे में, है ना। और इसका जो मुख्यालय है माने मेन ऑफिस जो है वो जेनेवा में है। कहाँ है? जेनेवा में। सही आंसर है ए। सही आंसर है ए। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा में। और स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। दो सवाल याद रखो, बहुत महत्वपूर्ण है, पूछता है। पूरे विश्व में आर्थिक वर्चस्व किसका है बताइए? कहाँ की मुद्रा सबसे अधिक धनी है? कौन सा देश सबसे ज्यादा धनी है बताओ तो? ब्रिटेन, ये फ्रांस लिखा हुआ है, देख लीजिए, फ्रांस, रूस या अमेरिका बताइए। अमेरिका। अमेरिका सबसे धनी देश है और अमेरिका का पूरी दुनिया में आर्थिक वर्चस्व है इस चारों में। तो सही आंसर है बी। अगला सवाल है, किस पूर्व राष्ट्रपति ने वैश्वीकरण के प्रभाव का समर्थन करते हुए कहा था देश की प्रगति के लिए बिहार की प्रगति अनिवार्य है, है ना? तो हमारे देश के एक राष्ट्रपति थे जिन्होंने ये कहा था कि अगर बिहार का विकास नहीं होगा तो देश का विकास नहीं होगा। और वो कौन राष्ट्रपति थे? Doctor A P J Abdul Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam, ठीक है। Doctor A P J Abdul Kalam ने कहा था कि अगर बिहार का विकास नहीं होगा तो देश का विकास नहीं होगा। सही आंसर है डी। वैश्वीकरण से भारत को क्या लाभ होने की संभावना है? भारत को क्या लाभ होगा? कुशलता में वृद्धि होगी, माने कि आदमी लोग जो है, काम करने वाले लोग जो है, एम्प्लॉय हैं या फिर मजदूर है, उन सब की कुशलता बढ़ेगी, काम करने का तरीका बढ़ेगा, है ना, बदलेगा। जैसे आप लोग इस चीज़ को ऐसे समझिए कि पहले अस्पतालों में सफाई होती थी तो, या फिर अलग-अलग जगहों पे सफाई का काम जो करते थे हमारे लोग, तो वो कैसे करते थे? झाड़ू से, पोछा से, है ना, इन सारी चीज़ों से करते थे। लेकिन बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आने के कारण अब सफाई जो है मशीनों से होता है ना, पोछा लगाने का अलग मशीन आता है, है ना, धूल कण वाला ऐसे मशीन चला दे, ऊँ कर रहा है, सारा कचरा सब जैसे उसके अंदर खींचा जा रहा है अपने आप, है ना। तो ये सब काम करने का तरीका बदल रहा है ना, माने कुशलता में वृद्धि हो रही है। और ये सब किसके कारण हो रहा है? वैश्वीकरण के कारण। विदेशी कंपनियां जब हमारे यहाँ आ रही हैं तो उसके कारण हो रहा है। उत्पादकता में भी वृद्धि हो रही है, अच्छी अच्छी चीज़ें बन रही हैं, है ना।
और रोजगार के अवसर में भी वृद्धि हो रही है। जब कंपनियां आएंगी तो अपने यहाँ से लोग थोड़े लेके आएगी, और आएगी भी तो कुछ लोग लेकर आएगी, है ना। मान लो कि एक बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी, उसके यहाँ 800, 900, 1000 लोग काम कर रहा है, तो सारा लोग अपने यहाँ से उठा के थोड़े ले आएगा, कुछ ले आएगा पाँच को दस को, बाकी तो यहीं के लोग को नौकरी देगा ना। तो रोजगार के अवसर में भी वृद्धि होगी। तो ये तीनों जो है सो कि वैश्वीकरण से लाभ भारत को हो रहा है। तो इसका सही आंसर है डी, इनमें से सभी। अगला सवाल है, निम्नांकित में से कौन सी संस्था वैश्वीकरण के विस्तार में सहायक हुई है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का काम है मुद्रा का हस्तांतरण करना, माने अमेरिका की कंपनी आ रही है तो डॉलर लेके आ रही है ना, तो उसको रुपया में बदलना। भारत की कंपनी अगर अमेरिका में जा रही है तो रुपया लेकर जा रही है ना, लेकिन वहाँ तो डॉलर चलता है तो उसको डॉलर में बदलना। तो ये जो है सो कि बिल्कुल सहायक है। विश्व बैंक भी सहायक है जो कि पूरी दुनिया में पैसों का लेन देन करती है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, ये पूरी दुनिया में व्यापार का देख रेख करती है, तो ये भी जरूरी है। तो ये तीनों जो है सो कि वैश्वीकरण के लिए सहायक संस्थाएं हैं। तो इसका सही आंसर होगा डी, इनमें से सभी। तो इस तरह से आपने इस चैप्टर से जितने भी महत्वपूर्ण Objective सवाल थे उन सबों का हल देख लिया है, सबों को याद भी कर लिया होगा। मुझे उम्मीद है कि इसमें से अगर एक भी सवाल आता है तो आप नहीं छोड़ेंगे, और जाहिर सी बात है कि इसी में से सवाल आएगा, इसके बाहर कहीं से भी सवाल नहीं आने जा रहा है। तो आप लोग इस इन सभी सवालों को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, और पिछले अध्यायों का वीडियो भी आपको मिल जाएगा हमारे प्लेलिस्ट में, तो वहाँ से पढ़ लीजिएगा। और अगले चैप्टर का भी वीडियो आ चुका है, वो भी आप लोग आज जा करके देख सकते हैं। फिर मुलाकात होगी आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, और कमेंट में अपने सवाल और सुझाव जरूर लिखिएगा। जाते हुए चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Tata, bye bye, thank you.